Future perfect continuous tense. इससे पिछले वीडियो लेक्चर्स में मैंने आपको future indefinite tense, future continuous tense और future perfect tense के बारे में डिटेल में समझाया और उससे पिछले आठ वीडियो लेक्चर्स में प्रेजेंट के चार और पास्ट के चारों टेंसेस के बारे में आपको बताया। आज हम फ्यूचर के परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के बारे में समझेंगे। जैसा कि मैंने आपको फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस में समझाया था कि जब भी मेन वर्ब के साथ, मुख्य क्रिया के साथ रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे का प्रयोग होता है तो ऐसे सेंटेंसेस फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस में आते हैं। ठीक इसी तरह से इस टेंस में भी मेन वर्ब के साथ रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे का प्रयोग होता है, लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि यहां पर इन सेंटेंसेस में समय के साथ से का प्रयोग जरूर होता है। कुल मिला के परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, जब भी आप नाम सुने परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, तो आप ध्यान रखें कि वो कॉन्टिन्यूअस टेंस की तरह ही है, फर्क ये है कि वहां पर समय के साथ से का प्रयोग होता है। ये बात प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस दोनों में मैंने आपको डिटेल में समझाई है। और से के लिए Since या for का यूज किया जाता है। कहां पर करना है Since का प्रयोग, कहां पर करना है for का यूज, ये बात मैंने प्रेपोजिशंस के एक सेपरेट वीडियो लेक्चर में डिटेल में समझाई। साथ ही साथ मैंने आपको प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में भी ये बात बताई थी। किस तरह के सेंटेंसेस हैं देखिए, एग्जाम्पल आपके सामने है। राम दो, दो घंटे से घूम रहा होगा, रहा होगा और साथ ही साथ समय के साथ से का प्रयोग, दो घंटे से। सीता सुबह से रो रही होगी, रही होगी और साथ ही साथ समय के साथ से का प्रयोग, सुबह से। तो इस तरह के सेंटेंसेस यहां पर आते हैं। मैं कहूं, माना मैं कहूं मैं तीन दिन से पढ़ रहा होऊंगा, वो चार दिनों से वहां रह रहा होगा। इस तरह के रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे और साथ में समय के साथ से का प्रयोग, ऐसे वाक्य इस टेंस में आते हैं। किस तरह से इन सेंटेंसेस को बनाना है आइए देखें। सबसे पहले अफर्मेटिव सेंटेंस, सकारात्मक वाक्य। जैसा कि हर टेंस के वीडियो लेक्चर में मैंने आपको बताया है कि सकारात्मक वाक्य वो होते हैं जिनमें नॉट का प्रयोग नहीं होता, नहीं का प्रयोग नहीं होता और न ही कोई प्रश्न पूछा गया होता है। तो किस तरह से बनाना है इन सेंटेंसेस को देखिए। Subject plus will have been, यहां पर जो आपकी हेल्पिंग वर्ब है वो है will have been, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके साथ लग करके आएगा आईएनजी, उसके बाद ऑब्जेक्ट और फिर Since for का यूज टाइम के साथ में। एग्जाम्पल देखिए आपके सामने है।
राम घूम रहा होगा, इस सेंटेंस में अगर आप ध्यान दें समय का यूज नहीं किया गया, समय के साथ से का प्रयोग नहीं हुआ है, सिर्फ रहा होगा। इस बात से आप पहचान सकते हैं कि ये फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस टेंस है। राम विल बी वॉकिंग। लेकिन जब आप सेंटेंस में समय के साथ से का प्रयोग कर देते हैं, जैसे आप कहें राम दो घंटे से घूम रहा होगा, तो ऐसा सेंटेंस परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस कैटेगरी में आ जाता है और आप यहां पर कहेंगे Ram will have been walking for two hours. एक सेंटेंस और लेते हैं, वो खेल रही होगी। ये फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है, she will be playing. लेकिन जब मैं कहता हूं वो सुबह से खेल रही होगी, सुबह से समय के साथ से का प्रयोग, तो आप कहेंगे she will have been playing since morning. इसी तरह से देखिए नेगेटिव सेंटेंस में नकारात्मक वाक्य जहां पर नॉट का प्रयोग होता है, सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद विल नॉट हैव बीन, यानी विल हैव बीन में विल और हैव के बीच में आपने नॉट का यूज किया। उसके बाद वर्ब की first form ING plus object plus since for plus time. Example देखिए आपके सामने है, राम दो घंटे से नहीं घूम रहा होगा। Ram will not have been walking for two hours. वो दोपहर से नहीं खेल रही होगी, she won't have been playing since afternoon. Will not को आपने कहा वोंट। ये बात अपोस्ट्रॉफी में भी मैंने आपको बताई थी कि किस तरह से दो वर्ड्स को आप एक बना देते हैं अपोस्ट्रॉफी के यूज के साथ। और साथ ही साथ मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि Since और for का यूज कहां पर होना है, ये बात मैंने प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में भी आपको बताई है। तो अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप उस वीडियो लेक्चर को देखिए। अब बात करते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की। प्रश्नवाचक वाक्य, ऐसे वाक्य जिनमें प्रश्न पूछा जाता है। और हर बार हर टेंस के वीडियो लेक्चर में मैं आपको बताता जा रहा हूं कि ऐसे वाक्यों में डब्ल्यू एच फैमिली का प्रयोग सबसे पहले किया जाता है, हेल्पिंग वर्ब से भी पहले। तो सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली का यूज, उसके बाद विल, उसके बाद सब्जेक्ट, और उसके बाद अगर उस वाक्य में नॉट का प्रयोग है, यानी नहीं का प्रयोग है अगर उस प्रश्नवाचक वाक्य में, तो नॉट का यूज करेंगे, नहीं है तो नहीं करेंगे। उसके बाद हैव बीन, उसके बाद वर्ब की first form plus ING plus object, उसके बाद Since for, उसके बाद टाइम। हो सकता है आपको लगे कि मैं थोड़ा फास्ट चल रहा हूं, लेकिन आपको मैं एक बात बताना चाहूंगा, अगर आप मेरे सभी वीडियो लेक्चर्स को एक सीक्वेंस से देख रहे हैं और समझ रहे हैं, और खासकर अगर आप टेंस, पहले टेंस से, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से अगर आप वीडियोस को देख रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आपको ज्यादा समय लगेगा इस बात को समझने में कि मैं आपको यहां पर क्या बता रहा हूं। लेकिन अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहे हैं तो हो सकता है आपको कंफ्यूजन होगा, क्योंकि कई चीजें मैं यहां पर स्किप कर रहा हूं। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कहा डब्ल्यू एच फैमिली, अगर आपको डब्ल्यू एच फैमिली के बारे में पता ही नहीं है तो फिर आप कैसे समझेंगे इस कॉन्सेप्ट को। और डब्ल्यू एच फैमिली के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो लेक्चर में डब्ल्यू एच फैमिली के चैप्टर में आपको इस बात को बताया था। साथ ही साथ हर टेंस में मैं आपको डिटेल में बताता जा रहा हूं कि डब्ल्यू एच फैमिली क्या होती है और किस तरह से यूज होती है। अब एग्जाम्पल लेते हैं कॉन्सेप्ट के तौर पर। राम दो घंटे से कहां घूम रहा होगा। यहां पर डब्ल्यू एच फैमिली है, कहां, कहां के लिए आप यूज करते हैं where. Where will Ram have been walking for two hours. वो कब से खेल रहा होगा। यहां पर समय नहीं बताया लेकिन पूछा गया। मैं कहता हूं कब से, जब मैं पूछूंगा वो कब से खेल रहा होगा तो आपको बताना होगा कि वो तीन घंटे से खेल रहा होगा, चार घंटे से खेल रहा होगा, पांच घंटे से खेल रहा होगा, सुबह से खेल रहा होगा या शाम से या दोपहर से। तो आपको समय के साथ से का प्रयोग करते हुए उत्तर देना होगा। इसीलिए यहां पर यह सेंटेंस perfect continuous tense category में आता है, क्योंकि यहां पर रहा होगा के साथ साथ समय के बारे में पूछा गया है। कब से को आप कहते हैं since when. Since when will he have been playing.